आप सभी को मेरा प्रणाम आसा करता हूँ, आप सब अच्छे होंगे, मित्रो आज हम गंगोत्री की बात करेंगे, गंगा नदी के दूसरी पार से हर द्वार में हम लोग इसको खलक करके हमने इसको पंजर्व किया है, गंगोत्री कहते हैं और बन धनिया भी इसको कहते हैं, धनिया जैसे इसके पत्र देख रहे होंगे, साइथोकलाइन परपूरिया, एस्टेरेसी फैमिली का प्लांट है, कई सारे ओस्ध्य गुणों के लिए उपयोग में हम लाते हैं, मित्रो, साधान रूप से गंगा जे के वैट लेंड एरिया में हरद्वार से लेके और हाई देखने को मिलता है, इसके आप इनफ्लोरेशन्स भी देख पा रहे होंगे, मित्रो, इसको हम इस प्रकार से उपयोग में ला सकते हैं, इससे निकलने वाले एरोमेटिक ओईल का उपयोग हम स्किन के प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए करते हैं, एंटी एजिंग क्रीम त जाता है, इसके फ्लावर्स का इनफ्यूजन आप बना लेजे, फ्लावर्स का इनफ्यूजन आप बना कर सेवन करते हैं, तो लिवर से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने का कारे करता है, लिवर से जुड़ी हुई समस्याओं इसके फ्लावर के इनफ्लोरेशन से बना जाए हुएं इन्फूजण से ठीक हो जाती हैं, बित्रो मलर्या की शमश्या जिसके अंदर के पं लगना और वुखार हो जाता है, उसको ठीक करता है, लंग्ज में टुबर क्लोसिस की समस्या टीबी को ठीक करने का कारे करता है निमोनिया की समस्या उसको भी ठीक करने का कारे करता है और हमारे मेटाबॉलिजम के डिस्टर्ब होने के कारण हॉर्मोनल डिस्बैलेंस के कारण पन्न कई परकार के ओटो अम्यून डिसॉर्डर्स को ठीक करने के लिए आप पूरे प्लांट का डिकॉक्षन अढ़ा बना कर पी सकते हैं पीने के बाद आप देखेंगे 15 दिन के अंदर सरीर के टॉक्षन सरीर से बाहर निकल जाते हैं और हॉर्मोन से जुड़ी हुई समस्याएं लगातार तीन महिने तक पीने के बाद बिल्कुल ठीक हो जाती हैं फिमेल हॉर्मोन से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने के लिए आप इसके इन्फ्यूजन का सेवन कर सकते हैं और इसके पूरे प्लांट का काड़ा बना कर भी सेवन कर सकते हैं मित्रों पेट में खेचाव हो जाने के कारण अगर दर्द बना हुआ है या पेट में कीडे हो गए हैं उसके कारण अगर दर्द बना हुआ है पेट में गैस बन जाती है या इन डाइजेशन की समस्य हो जाती है इसमें कुछ पच्टा नहीं है और बैल्चिंग होती रहती है हमें डकारे आती रहती है ऐसी डिफ्लेक्स हो रहा है इस तरह कि कई प्रकार की जो समझ्याएं है वो डाइजेस्टिव डिसॉडर से जुड़ कर देनी चाहिए इसकिन की समझ्याएं ठीक हो जाती है इससे निकलने वाले उइल का उपयोग हम बता चुके हैं कॉस्मेटिक परकर्स के लिए एंटी एजिंग क्रीन तैयार करने के लिए सुरियस के हीलिंग के लिए हम लोग उपयोग में ला सकते हैं इससे निकलने वाला का क्यारे करता है अगर कहीं घाव आपको हो गया है कट लग गया है मोच हो गई है सूजन हो गया है इंफ्लामेशन हो गया है काटलेज ब्रेक हो गया है बॉन फ्रेक्चर हो गया है ऐसी भी अगर समझ आए हैं तो इसके पूरे पत्र आप देख रहे हैं पत्र और इंफ्लो करने का कारे करता है उत्तम होता है कि external application के साथ साथ आप इसके पूरे plant का पंचांग का whole plant का आप decoction बना कर काढ़ा बना कर भी seven करते रहें पूरी तरह से safe है effective है आपके स्वास्ते के छी healing करते हुए कम समय में इस प्रकार की समस्याओं को भी ठीक करता है पिरकृति के disturb होने के कारण शरीर के दोस्त के बढ़ने के कारण बार-बार होने वाले बुखार इन सब को भी ठीक करने का कारे करता है मित्रो cancer के patient में immunity काफी compromise हो जाती है कई प्रकार के cancer cells के उपर भी इसकी anti-cancerous activity देखी गई है चाहे वो colon के cancer हो चाहे lung cancer हो इन प्रकार के cancer को ठीक करने के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं traditional medicine है और समय के साथ साथ उपयोग ना होने के कारण या जानकारी के अभाव में हम लोग आउस्दियों को अच्छे तरह से उपयोग नहीं कर पाते हैं उनके गुणों के बारे में जान नहीं पाते हैं और अनविग्यता के कारण हम उनके थ्रप्रप्रटिक benefits भी नहीं ले आते हैं तो आसा करते हुए कि आप सब अच्छे से इन उस्दियों को जानेंगे अपने दैनिक जीवन में उपयोग करेंगे अपने अच्छी स्वास्थे का संडक्शन करेंगे और जानकारी अगर आपको पसंद आएगी तो जरूर सेयर करेंगे अगर आप चैनल पर आने वाले प्लांट की जानकारी आपको मिलती रहे और आप अपने स्वास्ते का संदक्शन करते रहें इनी मंगल कामनों के साथ आप सभी का धन्यवाद परणाम नमस्कार